अब हम solve करते हैं इस chapter के कुछ numericals, तो numericals में सबसे पहला question है हमार पास, एक container of area 0.02 meter square is filled with water up to a height of 1 meter, find the pressure at the bottom of the container if a weight of 10 kg is placed on the piston on the top, तो question के according हमार पास एक container है, जिस container का area हमें given है 0.02 meter square, तो हमने यहाँ पे area लिख लिया, ठीक है, अब यहाँ पे हमने इस container के अंदर liquid fill किया है, liquid में हमने water fill किया है, और water की जो हमार पास height है, यह जिस height तक हमने water पास फिल किया है, इस container के अंदर, वो height हमार पास given है 1 meter, तो इस height को हम H मान लेते हैं और H हमारे पास कितना है, 1 meter, अब हमें इस tank के bottom पे, या इस container के bottom पे, pressure निकालना है, कब जब हम इसके उपर जो piston हमने रखा हुआ यह, इस piston के उपर एक हमने mass place कर दिया, जिसका mass है हमार पास 10 kg, तो देखो, अब यहाँ पे, इस वाले point पर, एक pressure exert होगा, यानि कि piston के उपर, यह वाला block जो है, कुछ pressure exert करेगा, वो पूरा का पूरा pressure, liquid के top surface पे भी आएगा, तो हम क्या क करते हैं, पहले liquid के top surface पे pressure निकालते हैं, तो liquid के top surface पे pressure निकालने के लिए, हमें निकालना पड़ेगा, pressure on the piston, तो हम देखते है, pressure on the top of the piston कैसे निकालेगे, तो इसको निकालने के लिए, हमने formula यूज़ किया, P1 is equal to force upon area, हम यहाँ के pressure को P1 मान रहे है, इसलिए हमने यहाँ पीवन ना पकाल, ठीक है, तो P1 is equal to कितना हो जागा, force upon area, तो piston के उपर जो force लगा रहा है, वो केवल यह वाला mass लगा रहा है, ठीक है, तो इसका mass हमने लिख दिया है, यहाँ पे M, और multiply कर देंगे G, क्योंकि force यहाँ पे, इसके weight के वे से act होगी, तो force का हमारे पास formula गया M, G, Y, A, अब M हमारे पास क्योंकि given है, 10 kg, G की value हमने रख दी, 9.8, इसको हमने divide कर दिया, 0.02 से, इसको solve करके, जो हमारे पास pressure निकल के आएगा, वो आएगा, 4900, पासकर, यह हमारा pressure आगया, कहाँ पे, piston पे, अब यह पूरा का पूरा pressure liquid के top surface पे, as it is, लगेगा, तो liquid के top surface पे जो pressure हो गया, उसको हमने मान लिया, P1, अब चलते हैं liquid के bottom face पे, यानि कि सबसे नीचे वाला face, तो सबसे नीचे जो base है, इसका container का, उस पर कितना pressure exert होगा, तो उस पे pressure निकालने के लिए, हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें निकालना पड़ेगा, pressure due to liquid column, यानि कि इस height क की वे से जो pressure आएगा, वो कितना आएगा, होगी, और उस होगी में हम के add कर देंगे, जो इस point पे pressure था, क्योंकि यहाँ पर total pressure किसके द्वारा लगेगा, total pressure लगेगा, इस liquid column की height की वे से, और साथ में जितना pressure उपर लग रहा था, वो भी इसको उपर act करेगा, तो total pressure कितना आएगा, bottom पे, P1, यानि की यहाँ का pressure, और plus में, H-row, G, यानि की जो pressure इस liquid column की वज़ा से आएगा, ठीक है, P1 की value हम अल्रेडी निकाल चुके है, वो है हमारे पास 4900, प्लस height हमारे पास given है, 1 meter, density हमारे पास कितनी होगी, water की, 1000, और G की value हमने put कर दी, 9.8, 4900 का हमने आएगा, 9.8, 00, इन दोनों को add करके हमारे पास answer कितना आगया, 147, 00, पास कर, तो इतना pressure exert होगा, bottom of the container पे, अब देखते हम, second question, question number 2 में हमारे पास given है, 50 kg girl wearing high heels, shoes, balances on a single heel, the heel is circular with a diameter 1.0 cm, what is the pressure exerted on the horizontal flow, तो हमारे पास question में है कि girl है, जिसका mass 550 kg given है, ठीक है, उसने high heels spend रखी है, और उसने अपने पूरे weight को, एक single heel पे balance किया हुआ है, ठीक है, तो अब single heel पे उसने balance किया हुआ है, यानि कि पूरा का पूरा जो उसका weight है, वो single heel पे act हो रहा है, तो यानि कि उसका जो pressure आएगा, वो पूरा का पूरा single heel पे आएगा, ठीक है, अब single heel के नीचे का area of cross section है, वो आपका circular है, ठीक है, और उस circle का diameter आपके पास given है, 1 cm, तो diameter से हम radius निकाल लेंगे, क्योंकि radius हमें जवरत पड़ेगी area निकालने लिए, हमने radius को कैसे निकाला, 1.0 divided by 2, that is equal to 0.5, अब इसको meter में change करने के लिए, हमने 10 की power minus 2 से multiply कर दिया, अब हम निकालते हैं यहाँ पर pressure exerted on floor, तो pressure कितना exerted होगा, उसके लिए हम formula use करते है, pressure is equal to force by area, तो pressure का formula कितना आगया, force हमार पास कितनी है, mass multiplied by g divided by pi r square, इसको solve करेंगे, तो mass हमार पास कितना given है, 50, g की value given है, 9.8, pi की value है 3.14, और r ह minus 2 का whole square, इसको solve बरते हैं, तो 50 multiplied by 9.8 हो गया, 490, और 3.14 multiplied by 0.5 का square, इसको पूरा solve करके, हमार पास answer आएगा, point में 785, 10 की power minus 2 का square करेंगे, तो यह हो गया, 10 की power minus 4, 490 को मैंने 0.785 से divide किया, तो answer है, 624.20, multiply by 10 की power minus 4 था, इसको उपर लेके जाएगे, तो यह positive में 4 हो जाए तो point को इधर खिसका देंगे, तो हमारे पास answer कितना हो जाएगा, 6.24 into 10 की power 6, पासकल, यह वो pressure है, जो कि उस गर लेके द्वारा exert होगा, फ्लोर पे, या फिर हम बोल सकते हैं, heels के द्वारा exert होगा, फ्लोर पे, next question देखते हो, next question हमारे पास given है, if the required pressure in the tire of a car is 199 किलो पासकल, then what is the gauze pressure and what is the absolute pressure, तो हमारे पास question में given है, कि जो tire है, उसके इंदर को required pressure होता है, वो कितना चाहिए है, 199 किलो पासकल, required pressure वो होता है, जो tire को inflate करने के लिए यूज किया जाता है, तो required pressure हमार पास कितना है 199 किलो पासकल अभी जो required pressure होता है ठीक है यह required pressure किसके वेश होगा उसके अंदर जो हमने gas भरी है ठीक है तो उस gas के वज़े से जो pressure exert होगा वो कितना exert होगा वो हम simply simply उसको बोल सकते हैं तो यह प्रेशर होगा टायर के अंदर वही हमारा क्या होता है गॉस प्रेशर तो गॉस प्रेशर हमार पास कितना आगया 199 किलो पासकल डैट इस 199 अब नेक्स्ट हमें निकाल ला है एपसल्यूट प्रेशर तो एपसल्यूट प्रेशर का मैंने आपको फॉर्मला बताया था क्या होता है एटमॉसफेरिक प्रेशर में गॉस प्रेशर को एड़ करतो वह हमें क्याले देगा एपसल्यूट प्रेशर या जिसको हम टोटल प्रेशर भी बोलते हैं ठीक है तो ट 10 की पावर 3 है यहां पर 10 की पावर 5 है एक काम करते हैं इन दोनों को equal बनाते हैं कैसे equal बनाएंगे यह point को यहां किसका दो तो यह बन जाएगा 10 की पावर 3 और यहां भी 10 की पावर 3 है अब 10 की पावर 3 को हम common निकाल सकते हैं तो हमारे पास अंदर value बचेगी 101.3 प्रस में 199 त question no.4 में हमारे पास given है find the absolute and gauss pressure at a depth 1000 meter in an ocean ठीक है यानि कि हमें absolute pressure और gauss pressure निकालना है किस depth पे 1000 meter की गहराई पे ocean में तो मान लेते हैं यह हमारे पास क्या है top face of the ocean इसके नीचे पूरा का पूरा क्या है water ठीक है कुछ depth तक वैसे तो पूरा ही water होगा लेकिन हमें चाहिए 1000 meter की गहराई पे तो मान लेते हैं यहां से जो हमारे पास depth होगी यहां तक कि इसको हमने consider कर लिया edge ठीक है और यह हमारे depth कितनी है 1000 meter यानि edge हमारे पास कितना है 1000 meter तो इस depth पे हमें क्या निकालना है हमें absolute pressure निकालना है और gos pressure निकालना है absolute pressure निकालने के लिए हमें formula पता है क्या होता है atmospheric pressure प्लस में इस point पे इसके उपर जितना भी water है उसकी height के वैसे जो pressure act होगा जिसको हम gos pressure भी बोलते हैं उसको add कर देंगे absolute pressure क्या हो जाएगा PA प्ल 1.013 into 10 की पावर 5 होती है, height हमारे पास given है 1000, density of sea water, जो कि हमारे पास question में ही given है 1.03 into 10 की पावर 3, उसको asities use करेंगे और multiplied by g की value हम use करेंगे 10, क्योंकि हमें g भी दे रखा है, क्या use करना है 10, ठीक है, इसको पूरा solve करते हैं, तो इसको इसको solve करेंगे, तो इसको solve करने के लिए ध्यान देना, यहां पर हमारे पास 10 की पावर 5 है, तो एक काम करते हैं, यहां पर भी 10 की पावर 5 ले लेते हैं, ताकि इसमें common निकालना easy हो जाए, तो 10 की पावर 5 बनाने के लिए यहां से 2 zeros को उठाएंगे, ठीक है, और 2 zeros को यहां पर add कर देंगे, तो 3 प्लेस 2 कितना होगे, 10 की पावर 5, बाकि जो value बचे 10, इंटू में 1.03, इंटू में 10, इसको multiply करके आपके पास answer आएगा, 103, ठीक है, और साथ में क्या आएगा, 10 की पावर 5, अब 10 की पावर 5 को हम यहां पे common निकालनेंगे, अंदर बचेगा, 1.013, और प्लस में 103, इन दोनों को solve करते हैं, यानि add करेंगे, तो हमारे पास answer आएगा, 104 multiply by 10 की पावर 5 पासकल, और यह आप्रोक्स किसके बराबर है, 104 ATM, ठीक है, क्योंकि 10 की पावर 5 पासकल में कितने ATM होते हैं, 180, तो हम इसको लिख सकते हैं, 104 ATM, अब next हमें क्या निकालने है, गौस प्रेसर, तो गौस प्रेसर निकालने भी हम क्या करेंगे, जो हमने absolute प्रेसर निकालना है, उसमें से atmospheric pressure को minus कर दो, तो गौस प्रेसर हमारे पास कितना है प्रेसर हमारे पास कितना है, 104, इसमें से हम माइनस कर देंगे atmospheric pressure यानिकी 1 को, तो 104-1 हमारे पास answer कितना है, 103 ATM, यानिकि गौस प्रेसर जो अप्लाई हो रहा है, वो कितना हो रहा है, 103 ATM, अब यह हमारा question complete नहीं हुआ, उस question में हमसे एक और चीज पूछी गई है, क्या एक्टिंग वाना window of area 20 cm into 20 cm of a submarine at this depth, अब इतनी गहराई में आपके पास एक submarine है, इसी दख्ट पे, ठीक है, हमार पास एक submarine है, उसमें एक window लगी हुई है, ठीक है, इस window का area हमें गिवन है, 20 cm multiply by 20 cm, अब इस area को आप change करोगे, मीटर में, कैसे change करेंगे, 20 cm को change करो, मीटर में तो 0.2 हो जाएगा, 20 cm को change करोगे, 0.2, इन दोनों को आपसे multiply गरोगे, तो answer आएगा, 0.04 meter square, ठीक है, तो area हमार पास आगया, अब हमें निकालना क्या है, इस वाली window पे, कितना force exert होगा, वो हमें निकालना है, अब force क्योंए exert होगा, यहां पे, क्योंकि देखो, बाहर से liquid क लगाएगा कुछ, ठीक है, तो total कितना force exert होगा, वो हमें calculate करना है, उसे calculate करने के लिए हम कैसे calculate करेंगे, तो देखो, हमने पता है, window पे जो pressure exert होगा, एक तो liquid के थ्रूँ exert होगा, ठीक है, और जो अंदर pressure लग रहा है, यानि submarine के अंदर, वो pressure हमें कितना दे रखा है, the interior of which is maintained at sea level atmospheric pressure, यानि कि suppose करते हैं, यह हमारे पास अगर window है, ठीक है, तो यह क्या है, यह आपका interior है, और interior से जो pressure लग रहा होगा, वो लग रहा है, atmospheric pressure के बराबर, और बाहर से जो pressure लग रहा है, वो कितना लग रहा है, वो लग रहा है, आपस absolute pressure, यानि कि total pressure, ठीक है, अब यहाँ पे net जो pressure आएगा, वो हम कैसे निकालेंगे, net pressure हम निकालेंगे, absolute pressure माइनस में atmospheric pressure, जिसको हम gosh pressure भी बोलते हैं, ठीक है, तो gosh pressure क्योंकि हम already निकाल चुके हैं, तो इसलिए हम directly वही value को use करेंगे, और उससे answer निकालेंगे force का, तो क्योंकि हमें पता है, gosh pressure कितना होगा, force upon area, त निकाल चुके हैं, 103 ATM, इसको हम change कर देंगे, पासकल में तो, into में हो जाएगा, 10 की पावर 5, और area भी हम निकाल चुके थे, 0.04, इन दोनों को आपस में multiply करके, solve करके, answer निकालेंगे, तो answer आएगा, हमारे पास, 4.12 into में 10 की पावर 5, Newton.